Today's topic is Schrodinger equation. तो Schrodinger equation जो है वो अपन को डिराइव करनी है। हमने अभी तक जो चैप्टर देखा है उसके अभी तक जितने भी टॉपिक अपन ने स्टडी किए हैं उसमें अपन को ये पता चल गया कि कोई भी वेव होगी वो पार्टिकल की तरह भी बिहेव करेगी और कोई पार्टिकल होगा उसके साथ कोई ना कोई वेव एसोसिएट होगी। फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉन लेते हैं तो इलेक्ट्रॉन एक पार्टिकल है, लेकिन डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट से हमने प्रूव कर दिया कि इलेक्ट्रॉन वेव नेचर भी शो करता है। तो इसका ये मतलब है कि कोई पार्टिकल है, अगर उसके साथ साथ वेव भी ट्रेवल कर रही है तो उस वेव के प्रॉपर्टीज़ भी सारी उसके अंदर होनी चाहिए। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं कि कोई भी पार्टिकल होगा उसके साथ में एक्चुअल में एक वेव ट्रेवल नहीं करती है, बल्कि ये वेव का पूरा ग्रुप होता है। यानी यहाँ पर बहुत सारी वेव्स होती है जो एक दूसरे के साथ इंटरफेरेंस भी करती रहती है, क्योंकि ऑब्वियसली एक जगह पे अगर बहुत सारी वेव होगी तो उनके बीच में व्यतिकरण तो होगा ही। तो यहाँ पर ये वेव का पूरा पैकेट होता है। अब एक वेव क्यों डिफाइन नहीं कर, एक वेव क्यों नहीं लेते अपन पार्टिकल की, बहुत सारी वेव क्यों लेते हैं, ये अपन किसी नेक्स्ट आगे किसी टॉपिक में पढ़ेंगे जहाँ पर अपन कंसेप्ट ऑफ वेव पैकेट, तरंग समूहों की अवधारणा, उसके अंदर ये चीज़ डिटेल में देखेंगे कि एक पार्टिकल के करस्पॉन्डिंग एक वेव क्यों नहीं होती है, वेव का पैकेट क्यों होता है। ओके, अभी के लिए अपन ये मान के चल लेते हैं कि कोई पार्टिकल होगा उसके साथ वेव का पूरा पैकेट चल रहा है। अब क्योंकि वहाँ पर वेव नेचर है तो वेव की सारी प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए, तो हम यहाँ पर जो पार्टिकल है उसके साथ साथ जो वेव चल रही है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए एक टर्म यूज़ करते हैं, एक फंक्शन यूज़ करते हैं जिसे हम कहते हैं वेव फंक्शन। इसे डिफाइन किया जाता है, इसे रिप्रेजेंट किया जाता है साई से, ठीक है, ये टर्म है साई, और ये पोजीशन और टाइम दोनों का फंक्शन होता है, ठीक है। ये मैंने वन डायमेंशन में लिया है इसलिए एक्स लिया है, अगर ये थ्री डी, थ्री डी में लेते हैं तो यहाँ पे आ जाता है आर और टी, यानी कि या फिर एक्स वाई जेड और टी। तो ये पोजीशन और टाइम का फंक्शन होता है, इसे तरंग फलन कहते हैं। और क्योंकि तरंग की सारी प्रॉपर्टीज़ उसके पास होगी तो तरंग संचरण नियतांक जिसे हम कहते हैं wave propagation constant K is equals to two pi by lambda. और लैम्डा क्योंकि पार्टिकल और वेव वहाँ पर दोनों हैं तो डी ब्रोगली हाइपोथेसिस से हमें पता है कि लैम्डा होता है एच अपॉन पी, तो एच अपॉन पी वैल्यू रख दी तो इससे के की वैल्यू आ गई पी अपॉन एच क्रॉस, क्योंकि एच अपॉन टू पाई क्या होता है एच क्रॉस। इसी तरह से वेव है तो उसके पास फ्रीक्वेंसी भी होगी, तो ओमेगा उसकी जो एंगुलर फ्रीक्वेंसी होती है, कोणीय आवृत्ति होती है, हम जानते हैं उसका फॉर्मूला होता है omega is equals to two pi F या फिर टू पाई न्यू। और वेव की जो हमें पता है कि पार्टिकल की एनर्जी कितनी होती है, E is equals to H nu, तो यहाँ न्यू की जगह हम क्या रख सकते हैं ई अपॉन एच, तो यहाँ से ओमेगा का मान आ गया ई अपॉन एच क्रॉस। तो आ, इसका मतलब ये है कि जो पार्टिकल है उसके साथ साथ जो वेव चल रही है उसका संवेग कितना होगा एच क्रॉस के।
जो कि यहाँ से आ जाएगा इस रिलेशन से और इस रिलेशन से। आप यहाँ से पी का मान निकालेंगे तो कितना आएगा, एच क्रॉस के। इसी तरह से उसकी जो ऊर्जा होगी वो कितनी होगी, एच क्रॉस ओमेगा, ठीक है। ये उस वेव का मोमेंटम और उसकी एनर्जी होगी। अब मान लीजिए पार्टिकल प्लस एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है, ठीक है, पार्टिकल प्लस एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है, तो उसके संगत जो वेव होगी वो भी प्लस एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करेगी। तो हम प्लस एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करने वाली किसी भी वेव को किससे डिनोट करते हैं, या तो कोस से, या तो साइन से, या तो एक्सपोनेंशियल पार्ट से। ये ध्यान रखिएगा कि ये तीनों ही टर्म जो हैं ये आपको ध्यान होगा तो अपन नॉर्मल जो वे, वेव के लिए विस्थापन समीकरण लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, y is equals to A sine k x minus omega t. Okay, ये एम्पलीट्यूड होता है, ये फेज पार्ट होता है, ये विस्थापन होता है। तो हम यहाँ पर भी प्लस एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करने वाली एक वेव ले रहे हैं और यहाँ पर क्योंकि ये बराबर लेते हैं तो एम्पलीट्यूड लगाते हैं, इसलिए मैंने इस बराबर और ए को हटा के यहाँ पर प्रोपोर्शनलिटी का साइन लगा दिया है। और हमारे पास जो तरंग फलन है उसको हम साई से डिनोट कर रहे हैं। तो अगर ये तरंग की तरह बिहेव कर रहा है तो ये पक्का किसके प्रोपोर्शनल होना चाहिए, cos k x minus omega t या फिर sine k x minus omega t या फिर e raise to power i k x minus omega t. ये आप ध्यान रखना, ये हमेशा एक प्लेन वेव को रिप्रेजेंट करता है ये फंक्शन, क्योंकि एक्सपोनेंशियल को देखो ई की पावर आई थीटा के अंदर क्या होता है, साइन और कोस ही तो होता है, करेक्ट। तो साइन थीटा और कोस थीटा अगर वेव को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो ई की पावर आई थीटा भी वेव को रिप्रेजेंट करेगा। तो प्लस एक्स डायरेक्शन में ट्रेवल करने वाली वेव के हमारे पास तीन तरह के ऑप्शंस होते हैं, तो हम इन तीनों को ही कंसिडर कर सकते हैं। इनके अंदर ये मोमेंटम होगा उस तरंग का और ये उसकी एनर्जी होगी। अगर हम ये कह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन के साथ साथ जो हमारा वेव ग्रुप चल रहा है या वेव पैकेट चल रहा है उसके लिए हमने तरंग फलन डिफाइन किया है साई, और इसके अंदर तरंग की सारी प्रॉपर्टीज़ है, तो ये तरंग समीकरण को भी संतुष्ट करेगा, उसको भी सेटिस्फाई करेगा। तो एक वेव की इक्वेशन यानी एक तरंग जो होती है वो तरंग समीकरण को सेटिस्फाई करती है और तरंग समीकरण होता है ये। ये आपने वेव एंड ऑसिलेशन वाले पेपर में पढ़ा होगा सेकेंड ईयर में, तरंग एवं दोलन। उसके अंदर एक विमीय तरंग समीकरण और त्रिविमीय तरंग समीकरण यानी वन डायमेंशनल वेव इक्वेशन और थ्री डायमेंशनल वेव इक्वेशन जो होती है वो वहाँ पे अपन डिराइव करते हैं, तो उसका फॉर्म आता है कुछ इस तरह का, ठीक है। तो इसका डेरिवेशन आपको वहाँ मिल जाएगा तरंग एवं दोलन में। तो अगर साई भी तरंग फलन है तो साई इसको सेटिस्फाई करना चाहिए। तो यहाँ पर उस टाइम क्या लिखा होता है, del D del two y upon del t square is equals to v square del two y upon del x square. ये नॉर्मल तरंग की समीकरण होती है। Y की जगह हम तरंग फलन क्या ले रहे हैं, साई, और इस v की जगह हमें पता नहीं है इसलिए हमने जनरल गामा एक कांस्टेंट ले लिया, ठीक है। यहाँ तो तरंग समीकरण में वेलोसिटी होती है, बट हम इस गामा को, ऑल्दो इस गामा की जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास इस we square के बराबर ही आएगी, वो हम बाद में चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर एक कांस्टेंट लगा देते हैं हम गामा, और वाई की जगह हम ले लेते हैं साई। अगर और पक्का साई इस तरंग समीकरण को संतुष्ट करना चाहिए, हम ये मान लेते हैं कि ये तरंग समीकरण साई के लिए बिल्कुल सही है, लेकिन इसको वेरीफाई करना ज़रूरी है। So putting any of psi's from equation one, equation one में देखो साई आपके पास तीन ऑप्शन है, या तो वो कोस के या तो कोस टर्म ले लो या साइन टर्म ले लो या ई की पावर आई वाला टर्म ले लो। तो अपन कोस और साइन कोई सा भी ले लेते हैं, आप तीनों ही ले लो, तीनों से सेम ही रिजल्ट आएगा। तो उस कंडीशन में गामा की वैल्यू आपको क्या मिलेगी, omega square upon K square. कैसे मिलेगी, देखो इक्वेशन नंबर टू का लेफ्ट साइड देखो सबसे पहले। इक्वेशन नंबर टू का लेफ्ट साइड क्या है, del two psi upon del T square. तो यानी कि del two upon del T two, और साई को सपोज मैं पहले कोस वाला टर्म लेती हूँ, cos K X minus omega T. Cos का दो बार अपन को अवकलन करना है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो टाइम का कोफिशिएंट यहाँ पे क्या है, माइनस ओमेगा, और क्योंकि दो बार अवकलन करना है तो माइनस ओमेगा का इसको अपने पास दो बार कोफिशिएंट आएगा तो हो जाएगा माइनस ओमेगा स्क्वायर। और कोस का एक बार अवकलन करोगे तो क्या मिलेगा, माइनस साइन, और दोबारा अवकलन करेंगे तो क्या मिलेगा, प्लस कोस, यानी यहाँ पे माइनस का वापस अपन को क्या मिल जाएगा, cos K X minus omega T. ये तो हमें मिलेगा लेफ्ट साइड से, और राइट साइड में क्या है, gamma del two psi upon del X square. तो ये वैल्यू हमें क्या मिलेगी, gamma del two upon del X two, और वापस साई की जगह रखेंगे cos K X minus omega T. अब देखो दो बार अवकलन हो रहा है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो एक्स का कोफिशिएंट यहाँ पे क्या दिया अपन को, के, तो क्योंकि दो बार अवकलन करना है तो बाहर क्या आ जाएगा, के स्क्वायर, और गामा साथ में है ही, और कोस का अवकलन क्या होगा, माइनस साइन, फिर साइन का दोबारा अवकलन क्या होगा, कोस, तो माइनस साइन के साथ में हमें वापस क्या मिल जाएगा, cos K X minus omega T. और क्योंकि इक्वेशन नंबर टू के हिसाब से ये वाला टर्म और ये वाला टर्म बराबर होने चाहिए, क्योंकि ये दोनों बराबर है, तो जब इन दोनों को इक्वेट करेंगे तो कोस से कोस कैंसिल हो जाएगा, और जो ये वाला पार्ट बचा है इसमें एक बाहर माइनस साइन आ रहा है, वो माइनस साइन इस माइनस साइन से कैंसिल हो जाएगा, ये वाला टर्म इस वाले टर्म के इक्वल हो जाएगा। अब माइनस ओमेगा का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, omega square is equals to यहाँ हो जाएगा गामा के स्क्वायर, गामा की वैल्यू निकालेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, omega square upon K square. दोनों साइड में ऊपर नीचे एच क्रॉस स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो, H cross square sorry square और नीचे हो जाएगा एच क्रॉस स्क्वायर। तो हमें पता है एच क्रॉस ओमेगा क्या था, ई, और एच क्रॉस के क्या था, पी, तो ये दोनों स्क्वायर हमें मिल जाएगा। हमें पता है कि जो ई स्क्वायर होता है, अगर एक फ्री पार्टिकल के लिए देखें तो वो क्या होता है, P square upon two M, जो कि गतिज ऊर्जा होती है अगर पार्टिकल फ्री है। तो यहाँ ई स्क्वायर की जगह P square upon two M रखेंगे तो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास ये। अब अगर ये इक्वेशन नंबर टू बिल्कुल सही है तो चाहे पार्टिकल फोर्स में मूव कर रहा हो चाहे पार्टिकल फ्री हो, ये इक्वेशन हमेशा सही रिजल्ट देना चाहिए। तो वेरीफाई करते हैं फ्री पार्टिकल के लिए। फ्री पार्टिकल के पास किसी भी तरह की स्थितिज ऊर्जा नहीं होती है, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। कोई पार्टिकल जब किसी फोर्स के प्रभाव में गति करता है, चाहे अट्रैक्टिव हो चाहे रिपल्सिव हो, तभी उसके पास पोटेंशियल एनर्जी आती है। लेकिन अगर कोई पार्टिकल फ्रीली मूव करता है तो उसके पास केवल एक तरह की एनर्जी होती है, and that is kinetic energy, गतिज ऊर्जा। तो अगर पार्टिकल फ्री है तो उसकी टोटल एनर्जी होगी काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में। हम जानते हैं ई होता है एच क्रॉस ओमेगा और यहाँ पी होता है एच क्रॉस के, तो वो दोनों वैल्यू पुट करी एंड ओमेगा की वैल्यू निकाल ली। अब देखो इक्वेशन नंबर टू क्योंकि साई सेटिस्फाई कर रहा है इक्वेशन नंबर टू को, और साई जो है वो तरंग फलन है, और तरंग फलन किसी भी पार्टिकल का, चाहे वो फ्री हो चाहे ना हो, उन सब के लिए साई उसको डिफाइन करना चाहिए वेव को। और फ्री पार्टिकल के लिए हमें ये रिलेशन भी मिल रहा है ओमेगा और के में, और ये जो वेव आपको इक्वेशन नंबर टू से मिल रही है ये भी हमें ओमेगा और के में रिलेशन देती है। लेकिन अब अब ध्यान ध्यान से देखना, फ्री पार्टिकल के लिए हमें यहाँ पर ओमेगा की केवल एक पावर मिल रही है, जबकि यहाँ पर के की पावर कितनी मिल रही है, दो। और हम जानते हैं कि इक्वेशन नंबर टू के लेफ्ट साइड में साई का अवकलन दो बार किया गया है टाइम के रिस्पेक्ट में। अगर हम साई की वैल्यू कोस और साइन ये दोनों रखते हैं तो कोस के अंदर ही हमारे पास क्या है, K X minus omega T, sine में भी क्या है, K X minus omega T. Okay, ऐसी कंडीशन में आ, या फिर एक्सपोनेंशियली मान लो, तीसरा वाला टर्म भी मान लो, कुछ भी मान लो, है ना, तीसरा ई की पावर आई वाला भी मान लो, चलो तीनों ही मान लेते हैं। अगर यहाँ पर हम ये तीनों ही वैल्यूज़ रखते हैं और टी के रिस्पेक्ट में दो बार अवकलन करते हैं तो यहाँ पर टी का कोफिशिएंट क्या है, माइनस ओमेगा, माइनस ओमेगा और माइनस ओमेगा। और हम जानते हैं कि टी के रिस्पेक्ट में अगर हम दो बार डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो माइनस ओमेगा की बाहर पावर कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी, जबकि फ्री पार्टिकल के लिए लेफ्ट साइड में ओमेगा की पावर कितनी मिल रही है, वन मिल रही है। राइट साइड में कोई इशू नहीं है क्योंकि राइट साइड में गामा कांस्टेंट है, तो वो गामा तो सपोज करो H cross upon two M से सेटिस्फाई कर देंगे हम, लेकिन जो के की पावर टू है वो किस वजह से आती है, अवकलन से आती है। यहाँ x के रेस्पेक्ट में अवकलन दो बार हो रहा है और x का कोफिशिएंट है k, यहाँ पर भी k और यहाँ पर भी k। तो जब हम इन तीनों फंक्शन का x के रेस्पेक्ट में दो बार अवकलन करेंगे तो हमें k का भी स्क्वायर मिल जाएगा, पर k का स्क्वायर तो हमारे पास है तो राइट साइड में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लेफ्ट साइड में फ्री पार्टिकल के लिए ओमेगा की पावर केवल वन आ रही है, जबकि हमें यहाँ पर ओमेगा का स्क्वायर मिल रहा है। तो यानी ये इक्वेशन हमारे फ्री पार्टिकल को ढंग से एक्सप्लेन नहीं कर पा रही है, तो हमें इस इक्वेशन में कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। अब इस इक्वेशन में राइट साइड कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर रहा है, इसलिए हम राइट साइड में कोई चेंज नहीं करेंगे, लेकिन लेफ्ट साइड में हमें ओमेगा का स्क्वायर नहीं चाहिए, इसलिए हम टी के रेस्पेक्ट में अवकलन दो बार नहीं चाहते, केवल एक बार चाहते हैं। तो हम इक्वेशन में चेंजेस करेंगे ये। अब अब हम जो इक्वेशन लेंगे, let's take the following equation. देखो यहाँ पर हमने साई के रिस्पेक्ट में अवकलन वहाँ दो बार था, उससे ओमेगा स्क्वायर मिल रहा था, हमें ओमेगा की पावर वन चाहिए थी तो हमने अवकलन एक बार ले लिया। राइट साइड में कोई इशू था नहीं तो उसको हमने टच नहीं किया। लेकिन अब फिर से चेक करते हैं कि ये इक्वेशन सही है या नहीं। अगर साई के साई को अपन कोस वाला टर्म मानते हैं और साइन वाला टर्म मानते हैं तो ये इक्वेशन कभी सेटिस्फाई होगी ही नहीं। क्यों नहीं होगी? सपोज साई को अपन ने कोस माना तो टी के रिस्पेक्ट में जब हम उसका एक बार अवकलन करेंगे तो ओमेगा की पावर तो वन मिल जाएगी हमें, लेकिन साई अगर कोस में है तो कोस का एक बार अवकलन करने से हमें क्या मिलेगा, लेफ्ट साइड में साइन थीटा मिलेगा, जबकि राइट साइड में क्या है उसका एक्स के रिस्पेक्ट में दो बार अवकलन किया है, इसका मतलब कोस थीटा का दो बार अवकलन करेंगे तो कोस थीटा का एक बार अवकलन करने से साइन मिलता है और दूसरी बार अवकलन करने से वापस कोस मिल जाएगा। यानी राइट साइड में गामा के साथ साथ हमें जो टर्म मिलेगा and that will be cos, और साइन कभी कोस के इक्वल नहीं हो सकता। अगर लेफ्ट साइड में साइन मिल रहा है तो राइट साइड में भी हमें क्या मिलना चाहिए, साइन मिलना चाहिए। यानी कोस थीटा रखेंगे तो इक्वेशन थ्री वैलिड नहीं होगी, साइन थीटा रखेंगे तो भी इक्वेशन थ्री वैलिड नहीं होगी, लेकिन अगर ई की पावर वाला टर्म रखें तो वैलिड हो सकती है, क्योंकि ई की पावर अल्फा एक्स का अगर आप एक बार अवकलन करोगे तो भी आपको ई की पावर अल्फा एक्स मिलेगा, दो बार अवकलन करोगे तो भी आपको ई की पावर अल्फा एक्स मिलेगा। तो हमारे ही पास जो साइन के सॉल्यूशन है उसमें से हम इस सॉल्यूशन को हटा देंगे और इस सॉल्यूशन को भी हटा देंगे और केवल इस सॉल्यूशन को रखेंगे, और इस सॉल्यूशन को रखते हुए हम ये समीकरण को सेटिस्फाई करवाएंगे और गामा की वैल्यू निकालेंगे। तो एक्सपोनेंशियल वाले पार्ट का पहले टाइम के रिस्पेक्ट में करते हैं, तो हमें क्या मिल जाएगा, डेल बाय डेल टी, और साई का मान कितना है, ई की power I K x minus omega T, और ये बराबर हो जाएगा gamma del two upon del x two E की power I K x minus omega T. ठीक है, अब टी के रिस्पेक्ट में एक बार अवकलन करेंगे तो बाहर क्या आएगा, माइनस का ओमेगा और साथ में एक्सपोनेंशियल वाला टर्म वापस का आ जाएगा एज it is. इधर गामा, इधर गामा के साथ में आएगा हमारे पास, इधर गामा के अंदर देखो राइट साइड के अंदर जो टर्म देखते हैं, राइट साइड में यहाँ पर गामा के साथ में एक्स के रिस्पेक्ट में दो बार डिफ्रेंसिएशन हो रहा है और एक्स का कोफिशिएंट क्या है यहाँ पर, आयोटा के, ओके। तो इक्वलिटी के साइन के उधर गामा के साथ में आयोटा के आएगा और उसका स्क्वायर आएगा और वापस एक्सपोनेंशियल वाला पार्ट एज it is आ जाएगा। अब क्योंकि एक्सपोनेंशियल वाला पार्ट तो लेफ्ट साइड में भी है और राइट साइड में भी है तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ से गामा की वैल्यू निकालेंगे तो गामा की वैल्यू हमें क्या मिल जाएगी, अब देखो यहाँ पर एक माइनस ओमेगा रखा हुआ है, ठीक है, लेफ्ट साइड में क्या है माइनस ओमेगा, राइट साइड में आयोटा का स्क्वायर है, तो आयोटा का स्क्वायर से हमें क्या मिल जाएगा, सॉरी यहाँ पर एक आयोटा भी आएगा, ये देखो माइनस ओमेगा के साथ साथ में ये आयोटा बाहर है, के एक्स माइनस ओमेगा टी के बिल्कुल बाहर है, तो ये आयोटा माइनस ओमेगा के साथ में आएगा। तो लेफ्ट साइड में हमें कोफिशिएंट मिलेगा माइनस का आयोटा ओमेगा और साथ में एक्सपोनेंशियल वाला पार्ट आ जाएगा, और राइट साइड में हमें मिलेगा आयोटा के का होल स्क्वायर और एक्सपोनेंशियल वाला पार्ट। एक्सपोनेंशियल से एक्सपोनेंशियल कैंसिल हो जाएगा और आयोटा का स्क्वायर क्या होता है माइनस वन, तो राइट साइड के अंदर आयोटा का स्क्वायर माइनस वन हो जाएगा और वो माइनस साइन इस माइनस से कैंसिल हो जाएगा और हमें मिल जाएगा iota omega is equals to gamma K square. तो यहाँ से गामा की वैल्यू कितनी आई, ये।
ओके, तो गामा की वैल्यू हमें मिल जाएगी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऊपर नीचे, क्योंकि ये ओमेगा है, हमें पता है कि ई इज इक्वल्स टू होता है एच क्रॉस ओमेगा, तो ओमेगा की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ई अपॉन एच क्रॉस। तो ओमेगा की जगह तो रख देंगे अपन ई अपॉन एच क्रॉस, और साथ साथ में हमें पता है पी का वैल्यू क्या था, एच क्रॉस के, तो यहाँ से के की वैल्यू निकाल लेंगे, वो कितनी हो जाएगी, पी अपॉन एच क्रॉस। तो के स्क्वायर की जगह रख देंगे P square upon H cross square, और सॉल्व करेंगे तो एच की पावर एक कैंसिल हो जाएगी, रिमेनिंग टर्म अपने पास ये आ जाएगा। फ्री पार्टिकल के लिए अपन ने ये सारा चीज़ अपन फ्री पार्टिकल के लिए कर रहे थे, तो फ्री पार्टिकल की टोटल एनर्जी क्या होती है, P square upon two M होती है। तो वो वैल्यू रखी और हमें गामा की वैल्यू मिल गई, और जो गामा की वैल्यू हमें मिली है वो वापस हम इस तरंग समीकरण में पुट कर देंगे और हमें इक्वेशन मिल जाएगी ये। अब ये इक्वेशन बिल्कुल सही है क्योंकि ये ओमेगा स्क्वायर भी, ये ओमेगा की लेफ्ट साइड में पावर भी वन देगी, राइट साइड में के की पावर टू देगी, और साथ ही साथ में एक्सपोनेंशियल वाले सोल्यूशन के लिए सेटिस्फाई भी हो जाएगी। तो ये हमारे अब दोनों दोनों साइड में हमने क्या किया, आयोटा एच क्रॉस से मल्टीप्लाई कर दिया। तो इधर आयोटा एच क्रॉस से मल्टीप्लाई करेंगे और इधर आयोटा एच क्रॉस से मल्टीप्लाई करेंगे, तो लेफ्ट साइड वाला तो एज इट इज़ है और इधर क्या हो जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा। तो यहाँ पर इसका स्क्वायर करेंगे तो आयोटा स्क्वायर कितना होता है, माइनस वन, और एच क्रॉस स्क्वायर आ जाएगा। इसे कहते हैं एक विमीय श्रोडिंगर समीकरण, वन डायमेंशनल Schrodinger equation. ठीक है, तो आपके पास डेरिवेशन अगर क्वेश्चन में एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि एक विमीय श्रोडिंगर समीकरण को व्युत्पन्न कीजिए, तो जो डेरिवेशन अपन ने किया है आपको वो सारा डेरिवेशन करना है। फ्री पार्टिकल के लिए प्रूफ चेक करते हैं ये। अब हाँ, एक और वेरीफाई वेरीफाई कर लेते हैं फ्री पार्टिकल के लिए कि ये सही रिजल्ट दे रहा है या नहीं दे रहा। तो फ्री पार्टिकल के लिए ये जो इक्वेशन हमें मिली है, इसका लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों निकालते हैं, चेक करते हैं सही आता है नहीं। तो देखो फ्री पार्टिकल के लिए लेफ्ट साइड ये है, और हमने देखा था कि सॉल्यूशन साइन और कोस वाला तो कैंसिल हो चुका है, केवल ये वाला बचा है, तो टी के रिस्पेक्ट में इसका अवकलन कर दिया, ठीक है, और ये एक्सपोनेंशियल वाला पार्ट जो है इसको वापस क्या लिख दिया, साई, और एच क्रॉस ओमेगा क्या होता है, ई साई होता है। अब राइट साइड निकालते हैं समीकरण की, तो एक्स के रिस्पेक्ट में अपन ने अवकलन कर दिया, यहाँ पर आप देख लेना एक्सपोनेंशियल वाले पार्ट को वापस साई रख दिया, और ये टर्म था अपन पास पी स्क्वायर, और यहाँ पर देखो उस समीकरण के हिसाब से दोनों साइड बराबर होने चाहिए, और हम ये जानते हैं कि फ्री पार्टिकल के लिए ई की value P square upon two M आती है, तो ये रिलेशन भी सही है, इसका मतलब समीकरण में कोई गड़बड़ नहीं है। अब वो वन डायमेंशन अपन ने लिखी थी क्योंकि अपन केवल एक्स के लिए लेके चल रहे थे, अब यही थ्री डायमेंशन में लिखना हो तो देखो लेफ्ट साइड में तो डायमेंशन का कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बट यहाँ पर जो एक्स है तो del two upon del x two की जगह साथ में अगर थ्री डी में लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वाई वाला कंपोनेंट भी आ जाएगा और जेड वाला कंपोनेंट भी आ जाएगा। और आपको ध्यान हो तो इन तीनों को मिला के हम डेल स्क्वायर से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसे हम लाप्लासियन ऑपरेटर, लाप्लासियन संकारक कहते हैं। तो उस कंडीशन में हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी इस तरह से, ठीक है। ये थ्री डायमेंशनल Schrodinger equation है, थ्री डी Schrodinger equation, और ये रिलेशन तो वैलिड रहेगा ही रहेगा। अगर हम इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर करें तो यहाँ पर देखो साई है और यहाँ पर साई है, तो जो रिमेनिंग टर्म है I H cross del by del T, ये किसको डिनोट कर रहा है? एनर्जी को। तो ये एनर्जी का संकारक ऑपरेटर, ध्यान रखना क्वांटम यांत्रिकी में या क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर संकारक हर फिजिकल क्वांटिटी, हर भौतिक राशि के करस्पॉन्डिंग एक संकारक होता है, जो अपन आगे डिटेल से पढ़ेंगे ये संकारक का मतलब क्या होता है। पर यहाँ आप ध्यान रखिए कि एनर्जी के करस्पॉन्डिंग संकारक आया है ये। इसी तरह से राइट हैंड साइड में अगर अपन देखें, कंपेयर करें तो टू एम तो यहाँ पर भी है, टू एम यहाँ पर भी है, साई यहाँ पर भी है, साई यहाँ पर भी है। तो पी स्क्वायर की जगह क्या आया अपने पास? माइनस का एच क्रॉस डेल स्क्वायर। और अगर सिंपल पी की जगह अपन लेना चाहें तो वो आ जाएगा अपने पास माइनस का आयोटा एच क्रॉस डेल्टा, क्योंकि अब इसका आप स्क्वायर करो तो इसका स्क्वायर करने से आपको क्या मिलेगा? सो वो माइनस का H cross square del square आपको वापस मिल जाएगा। तो पी ऑपरेटर की जगह हमारे पास ये, तो ये एनर्जी के करस्पॉन्डिंग संकारक होता है और ये संवेग के करस्पॉन्डिंग संकारक होता है। ये तब था जब हमने पार्टिकल को फ्री माना। अगर किसी पार्टिकल पे कोई फोर्स भी साथ साथ में लग रहा हो और वो कंजर्वेटिव संरक्षी बल हो, आप ये ध्यान रखिएगा अगर कोई भी बल संरक्षी होता है तो वो इस रिलेशन को सेटिस्फाई करता है। F is equals to minus del V, जहाँ वी होता है पोटेंशियल एनर्जी, स्थितिज ऊर्जा, यानी F अगर संरक्षी है तो वो माइनस का डेल वी के बराबर होगा, जहाँ वी स्थितिज ऊर्जा को रिप्रेजेंट करता है। तो उस कंडीशन में टोटल एनर्जी हमारे पास क्या हो जाएगी? गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, काइनेटिक प्लस पोटेंशियल। और ई साई की वैल्यू आ जाएगी पी, तीनों जगह साई लगा दो, यहाँ साई लगा दिया, यहाँ साई लगा दिया, यहाँ साई लगा दिया, तो ये इक्वेशन हमें मिल जाएगा। ऑपरेटर के फॉर्म में अभी भी बताया था कि एनर्जी का ऑपरेटर क्या होता है, I H cross del by del T. P square का ऑपरेटर हमारे पास कितना था, माइनस का H cross square del square, और वी का कोई ऑपरेटर नहीं होता है, वी के संगत वी कोई नॉर्मल लिखते हैं। मान लीजिए ये फंक्शन पोजीशन और टाइम का है, वैसे पोटेंशियल एनर्जी मोस्टली केवल आर का ही फंक्शन होती है, क्योंकि अगर Q one Q two charge है तो उन दोनों के बीच की पोटेंशियल एनर्जी कितनी आती है, K Q one Q two upon R. Time नहीं आया ना इसमें, केवल आर ही आया। सिमिलरली अगर दो मास है एम वन एम टू, उनकी पोटेंशियल एनर्जी निकालें तो वो होती है G M one M two upon R, इसमें भी टाइम नहीं आया, ठीक है। तो जनरली अपन टी ले रहे हैं, बट बाद में अपन इसको केवल आर का फंक्शन ले लेते हैं। तो ये होती है क्योंकि कुछ कुछ केसेस के अंदर ये टाइम का फंक्शन आ जाता है, अपन को गिवन होता है वो स्पेशल कंडीशन में। तो ये जो समीकरण होती है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसे कहते हैं Time Dependent Schrodinger equation, काल आश्रित Schrodinger समीकरण, ठीक है। एग्जाम में डायरेक्ट इसका डेरिवेशन आ सकता है कि काल आश्रित Schrodinger समीकरण और काल अनाश्रित, टाइम इंडिपेंडेंट अपन इसी से बाद में डिराइव करेंगे, लेकिन ये होती है Time Dependent Schrodinger equation.